हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Shiksharth India पर। तो आज हम बात करने वाले हैं थ्रॉट थिकनेस के बारे में। ये स्टील स्ट्रक्चर का एक टॉपिक है, ये वेल्डिंग वाले टॉपिक में आता है। तो आज बात कर लेते हैं कि थ्रॉट थिकनेस का एग्जाम्पल क्या, अब फॉर्मूला क्या होता है, उनकी वैल्यूज़ क्या होती है। थ्रॉट थिकनेस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है के इंटू एस, जिसमें के हमारा कांस्टेंट होता है और ये जो कांस्टेंट होता है ये डिपेंड करता है कि आपका जो थ्रॉट थिकनेस में आपने जो वेल्डिंग करी है वो किस एंगल पे आपने करी है। जैसे अगर आपने ये वेल्ड किया है और ये आपने 90 डिग्री पे वेल्ड किया है तो उस पर आपकी वैल्यू क्या रहेगी, उसके लिए आपकी वैल्यू डिफाइन है। अगर आपने किसी स्ट्रक्चर को इस तरह से वेल्ड किया है जो 90 से अबव है, सपोज कर लेते हैं 120 है, तो तब आपकी वैल्यू क्या रहेगी। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो के हमारा कांस्टेंट होता है जो एंगल्स पे डिपेंड करता है, और एस हमारा होता है साइज ऑफ वेल्ड। अब बात कर लेते हैं कांस्टेंट की। देखो, हम ना एंगल याद करने होंगे, के की वैल्यू हमें ऑटोमेटिकली याद हो जाएगी, के इतने हार्ड नहीं है। जो इसमें थोड़ा हार्ड पड़ता है वो पड़ता है कि हमें एंगल याद होने चाहिए सही से एक सीरियल वाइज। तो पहले हम एंगल देख लेते हैं। देखो 60 से 90 तक तो 0.70 ही रहेगी। ये हमें बेसिकली हमें याद रहती है कि 60 से लेके 90 तक की वैल्यू 0.70 है, तो हमें यहाँ का स्टार्टिंग पॉइंट मिल गया और यहाँ की एक वैल्यू पता चल गई। अगर हम पहले ये देखते हैं, अगर के की वैल्यू देखें तो आप देखो seven zero six five six zero five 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 zero, तो एक पैटर्न में डिक्रीज़ हो रहा है। तो ये आपको याद होना इतना मुश्किल नहीं है। आपको जो याद करना है वो ये एंगल्स याद करना है। 60 से 90 उसके लिए सेवन ज़ीरो, उसके बाद 91 से 100 पे 0.65। अब यहाँ से थोड़ा ना कंफ्यूजिंग हो जाता है कि कितना आएगा। तो 101 से लेके 106, 107 से लेके 113 डिग्री और 114 से लेके 120 डिग्री, ये वाली वैल्यूज़ हैं जो थोड़ी आपको याद करने में डिफ़िकल्टी होती है या आप कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इन्हें थोड़ा आप बार बार रिवाइज़ करिएगा। ये वैल्यूज़ ऐसी हैं कि देखो हमें 60 से लेके 90 तक की हमें वैल्यू नॉर्मली याद रहती ही है कि वो सेवन ज़ीरो है। उसके बाद अगर आप इसे लिखना स्टार्ट करें तो डिक्रीजिंग, ये डिक्रीज़ होने स्टार्ट हो जाती है ऐसे। तो seven zero six five six zero five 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 zero, तो एक पैटर्न में चल रही है तो हमें याद रहेगी। तो बस आपको ये वाली थोड़ी इन्हें बार बार रिवाइज़ करें। और आपको ये क्वेश्चन नॉर्मली जब भी कोई वन डे एग्ज़ाम होता है तो इसमें एक क्वेश्चन तो ज़रूर पूछा ही जाता है, तो इसे ज़रूर याद करके जाएँ। Thank you guys.